हाव टू अनेबल मल्टिपल एड्रेस इन टेली प्रायम फोर कस्टमर आपको टेली प्रायम में आ जाना है और अपने कंपणी को उपन कर लेना है अब गेट्व टेली पे आपको कीबोर्ट से एफ 11 प्रेस करना है अब आपको यहां पर राट शर्म देखना है लिखा हुआ ह अनेबल मल्टिपल एड्रेस यहां नो लिखा हुआ है आपको यहां पर श्रॉइक कर लेना है उसके पाध इंतर्ध्रफ्रेस कर लेना है अब यहां देख सकते हैं एजगी एजी कंपणी आप इसको यहां पर sundry data में रखे गया जो आपका enable multiple address है यह आपका खास करकर sundry data के लिए बना हुआ है आप माल आपने party को sell करते हैं और party के जो location है party location change कर रहा है तो आपको उसके दूसरे location में बेलिंग करना होता है इसले enable multiple address का new future study prime में आया है तो sundry data में यहां कलिक कर लेता ह है आप यहां देख सकते हैं नया option आ चुका है set अल्टर multiple mailing details यहां no लिखा हुआ है आपको यहां पर yes कर लेना है अब address टैप अब address टैप में party के जो location है उस location को आपको यहां पर दर्शाना है mention करना है मैंने रांची लिखा mailing details पूर अब पूरा full address जो party का है वो party का address आपको यहां fill कर लेना है पार्टी का state को इंटर कर लेना है और pin को इंटर कर लेना है अब आपको निच्चे आना है यदि party का pain नंबर है तो आपको यहां दे देना है अब निच्चे आने के बाद GST वाले option में location party का change हुआ है पार्टी से आप confirm कर ले कि JST नंबर आपका change है कि वही JST नंबर है यदि वही JST नंबर है तो आपको यहां इंटर कर लेना है अब यहां से आपको सारे entry save कर लेना है यहां से आप नटोल ले दबाके save कर लेजिए अब आपको back आना है gateway टेली पे और यहां प adres यह मेने बनाया था अब इसे इंटर कर लईना है अब यहां देख सकते हैं idols टाइब का यहांыми पर हमले अब यहां परांटी अब multiple address में party को sale कर सकते हैं, save कर लेना है, और कोई भी goods को आपको sale कर लेना है, example मैं कर लेता हूँ, यह goods sale मैंने कर दिया इस party को उस location पर, जो location मैंने create किया, thank you so much.